Hello friends, welcome to Shri education. So friends, आज है 23 नवंबर। तो 23 नवंबर के आपके जितने भी इंपॉर्टेंट current अफेयर होंगे वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अगर आप लोगों को इसका PDF चाहिए तो PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम एप्लीकेशन पर जाकर आप इसका PDF ले सकते हैं। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कल जब हमने 22 नवंबर के current affairs पढ़े थे तब लास्ट में आपको एक टेस्ट क्वेश्चन दिया गया था। सबसे पहले वो टेस्ट डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के current affairs. सो कल का आपका टेस्ट क्वेश्चन था कि हाल ही में किस राज्य ने अरुंधति योजना शुरू की है। तो उस राज्य का नाम है असम, आप यानी कि डी ऑप्शन आपका सही है। और आपको बताया था कि इसी योजना के तहत क्या होगा कि जिन परिवार की सालाना इनकम 5 लाख से कम है उन परिवार की लड़कियों को शादी के वक्त 1 तोला सोना दिया जाएगा। ठीक है, तो इस योजना के बारे में आपको याद रखना है। असम राज्य में ये योजना शुरू की गई है। डी ऑप्शन आपका सही था और काफ़ी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया था। ठीक है, और अब स्टार्ट करने जा रहे हैं आज के यानी कि 23 नवंबर के current affairs. और आज का सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि वर्ल्ड COPD day कब मनाया गया। तो वर्ल्ड COPD day ये तो देखिए ये जो दिन है ये हाल ही में 20 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही है। और यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो दिन है ना वर्ल्ड COPD day, ये दिन नवंबर के मंथ में तीसरे वेडनेसडे को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो इस दिन नवंबर के तो इस साल नवंबर के मंथ का जो तीसरा वेडनेसडे ये 20 नवंबर को पड़ा है, तो ये दिन 20 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया 2019 में। ठीक है, और ये दिन किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया ये आपको पता होना चाहिए। तो ये जो दिन है ये WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्लस गोल्ड GOLD, इसकी फुल फॉर्म बताती हूँ। तो इसकी फुल फॉर्म है global initiative for chronic obstructive lung disease. क्या फुल फॉर्म है? Global initiative for chronic obstructive lung disease. ठीक है, इन दोनों के द्वारा ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है, WHO और गोल्ड के द्वारा। ठीक है, और पहली बार ये दिन कब सेलिब्रेट किया गया था ये भी पता होना चाहिए। तो फर्स्ट टाइम ये दिन 1997 में सेलिब्रेट किया गया था। अब यहाँ पर आपको COPD इसके फुल फॉर्म पता होना चाहिए। ठीक है, तो इसकी फुल फॉर्म है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज। क्या फुल फॉर्म है? Chronic obstructive pulmonary disease. आपको बता दूं कि ये फेफड़े का एक रोग होता है, ठीक है, जिसमें जो रोगी होते हैं उन्हें सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो इस बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये दिन सेलिब्रेट किया गया नवंबर के मंथ में। ठीक है, 20 नवंबर को 2019 में मनाया गया। और इस साल का थीम भी आपको मालूम होना चाहिए। तो 2019 का थीम है All together to end COPD। क्या थीम है? All together to end COPD। Theme आपको याद रखना है यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता होना चाहिए। तो WHO इसकी स्थापना 1948 में हुई है और इसका जो हेडक्वार्टर है ना ये जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है। और इसके हेड का नाम अगर पूछा जाए तो WHO के हेड है टेड्रोस अधनोम। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है WHO से रिलेटेड, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए और इस क्वेश्चन के बारे में भी याद रखना इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का कि हाल ही में किस देश को IFFI 2019 का फोकस देश बनाया गया है? तो उस देश का नाम है रूस, यानी कि बी ऑप्शन सही है। हाल ही में जो international film festival of India organise किया गया 2019 में, उसमें फोकस देश जो है वो रूस है। आपको बता दूं कि इस फिल्म फेस्टिवल में फोकस देश किस देश को बनाया जाता है, तो उस देश को फोकस देश बनाया जाता है जिस देश ने सिनेमा के क्षेत्र में विशेष योगदान दिया हो, ठीक है। तो इसीलिए इस साल 2019 में रूस को चुना गया इसके लिए। यहाँ पर आपको IFFI इसके बारे में पता होना चाहिए, international film festival of India, ठीक है। इस साल यानी कि 2019 में इसका 50वां संस्करण ऑर्गेनाइज किया गया और कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया गया, तो 20 नवंबर से लेकर 28 नवंबर तक इसे ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। और कहाँ पर इसे ऑर्गेनाइज किया गया, तो भारत के अंदर गोवा में इसे ऑर्गेनाइज किया गया। तो आपको यहाँ पर ये पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट। रसिया रूस के बारे में यहाँ पर बताया थे क्योंकि फोकस देश जो है वो रूस है। तो यहाँ पर रशिया, इसकी कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। और प्राइम मिनिस्टर का नाम अगर पूछा जाए तो प्राइम मिनिस्टर दिमित्री मेडवेडेव, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई रूस से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने ISSF विश्व कप में गोल्ड मेडल जीता है? तो उनका नाम है इलावनिल बलारविन और दूसरे हैं दिव्यांश पवार, यानी कि आपका सी ऑप्शन सही है। इन दोनों लोगों ने ही ISSF विश्व कप में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। जो दिव्यांश पवार है इन्होंने पुरुष कैटेगरी में 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में ये गोल्ड जीता है और जो इलावनिल है इन्होंने महिला कैटेगरी में 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में ये गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। और आपको ये भी बता दूं कि ISSF world cup में ये भारत का तीसरा गोल्ड है। पहला गोल्ड मैंने कल आपको पढ़ाया था कि मनु भाकर ने जीता है, ठीक है। अब इसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो ISSF world cup है ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया, तो ये चैंपियनशिप चाइना में ऑर्गेनाइज की गई है।
ठीक है, यहाँ पर आपको चाइना के बारे में भी पता होना चाहिए, उससे पहले ISSF इसके बारे में पता होना चाहिए। इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। क्या फुल फॉर्म है? International shooting sport federation. और इसकी स्थापना कब हुई? तो ISSF की स्थापना 1907 में हुई है और इसका हेडक्वार्टर जर्मनी में है। और प्रेसिडेंट का नाम भी याद रखना है, तो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर लिसिन। ठीक है, व्लादिमीर लिसिन का नाम भी याद रखना है। अब चाइना के बारे में पता होना चाहिए, कल भी बताया गया था आपको। तो यहाँ पर चाइना, इसकी कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं चाइना के बारे में जो कि आपको नोट करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल बायो इंडिया समिट 2019 कहां पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा? तो ग्लोबल बायो इंडिया समिट 2019 इसे दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया, नई दिल्ली में। ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही है। कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया गया है? तो 21 से लेकर 23 नवंबर तक इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। और आपको बता दूं कि ये जो ग्लोबल बायो इंडिया समिट है ये पहली बार भारत में ऑर्गेनाइज किया गया है, पहली बार। ठीक है, और इस समिट में 25 से अधिक देशों ने पार्टिसिपेट किया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। उद्देश्य बता देती हूँ कि इस समिट को क्यों ऑर्गेनाइज किया गया था भारत में। तो भारत में अधिक से अधिक इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा दिया जा सके, इसीलिए इस बायो इंडिया समिट को ऑर्गेनाइज किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था ये भी पता होना चाहिए। तो BIRAC और साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। BIRAC, इसकी फुल फॉर्म आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसकी फुल फॉर्म है biotechnology industry research assistant council. क्या फुल फॉर्म है? Biotechnology industry research assistant council और साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। ठीक है, जैसे कि मैंने बताया कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, तो हमारे विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के मंत्री का नाम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो उनका नाम है डॉक्टर हर्षवर्धन। ठीक है, डॉक्टर हर्षवर्धन का नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रेसिडेंट्स कलर्स अब सम्मान से सम्मानित किया गया, तो उनका नाम है। तो इन चारों ऑप्शन में से ए ऑप्शन आपका सही है। हाल ही में भारतीय नौसेना को, भारतीय नौसेना अकेडमी को प्रेसिडेंट्स कलर्स सम्मान से सम्मानित किया गया। ठीक है, और ये जो अकेडमी है ये केरल की अकेडमी है, कोच्चि में ये अकेडमी है भारतीय नौसेना की अकेडमी, जिसे प्रेसिडेंट कलर्स सम्मान से सम्मानित किया गया। ठीक है, प्रेसिडेंट के द्वारा ये अवार्ड दिया गया। प्रेसिडेंट का नाम आप लोग जानते हैं रामनाथ कोविंद है। और ये सम्मान जो है ना, ये प्रेसिडेंट कलर्स सम्मान, ये किसी भी सैन्य टुकड़ी को दिया जाता है उनके विशेष कार्यों के लिए। ठीक है, और यहाँ पर नौसेना का नाम आया है तो हमारे नौसेना प्रमुख का नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो उनका नाम है करमवीर सिंह। करमवीर सिंह है हमारे नौसेना प्रमुख।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट current affair है आज का कि हाल ही में किसने बनारस में यानी कि वाराणसी में डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट महोत्सव का उद्घाटन किया है? तो उनका नाम है जितेंद्र सिंह। सी ऑप्शन सही है, जितेंद्र सिंह। आपको बता दूं कि हमारे पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास राज्य मंत्री हैं। इन्होंने हाल ही में बनारस में डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट महोत्सव का उद्घाटन किया है। इस महोत्सव में क्या होगा कि हस्तकला, नृत्य, गीत, ये सब का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। और आपको पता ही है बनारस कहाँ पर है, बनारस यूपी में है, तो यूपी के बारे में आपको यहाँ पर मालूम होना चाहिए। उससे पहले ये देखिए जो पिक्चर में दिखाई दी है जितेंद्र सिंह, अभी मैंने बताया जितेंद्र सिंह कौन है, पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास राज्य मंत्री, ठीक है, इनका नाम याद रखना है आपको। और यूपी यहाँ पर है, यूपी कैपिटल है लखनऊ, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ है और गवर्नर आप लोग जानते हैं आनंदीबेन पटेल हैं। और यूपी के अंदर लोकसभा की सीटें 80, राज्यसभा की सीटें 31, विधानसभा की सीटें 403 हैं। यूपी का फोक डांस रासलीला और national park Dudhwa national park है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें यूपी के बारे में याद रखनी है आपको। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि आप लोगों को बताया गया कि यूपी ही ऐसा राज्य है जिसमें लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा की सीटें सबसे अधिक हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व मत्स्य दिवस यानी कि विश्व मछली पालन दिवस कब सेलिब्रेट किया गया? तो विश्व मछली पालन दिवस जो है ये हाल ही में 21 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया। सी ऑप्शन आपका सही है। क्यों मनाया गया है? तो मछली पालन को बढ़ावा देने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया गया है। मछली पालन आप लोगों को जानते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का ये रोजगार है, तो इसे बढ़ावा देने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। और इसके बारे में आपको इतनी ही इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है। इसके बाद नवंबर के मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किए गए वो एक बार रिपीट कर देती हूँ। और नवंबर के मंथ फिनिश होने के बाद आपको लिस्ट भी प्रोवाइड करवा दी जाएगी टेलीग्राम पे, ठीक है। तो 5 नवंबर को सुनामी जागरूकता दिवस, 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, 8 नवंबर को रेडियोलॉजी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, उसके बाद 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस, 10 नवंबर को विश्व विज्ञान दिवस, 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, 12 नवंबर को 2 दिन सेलिब्रेट किए गए निमोनिया दिवस और पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे, साथ साथ में रिपीट करते जाइए। और 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस, 14 नवंबर को बाल दिवस प्लस डायबिटीज दिवस, उसके बाद 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस जागरूकता दिवस और इंटरनेशनल टॉलरेंस डे, 17 नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, 19 नवंबर को इंटरनेशनल मैन डे प्लस विश्व शौचालय दिवस मनाया गया, 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस और वर्ल्ड टेलीविजन डे सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट 21 नवंबर को world television day plus world philosophy day celebrate किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किए गए नवंबर के मंथ में, जो कि आपको याद रखने हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई इस क्वेश्चन से रिलेटेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार 2019 दिए गए हैं? तो उनका नाम है DV Sadananda Gowda, यानी कि ए ऑप्शन सही है। आपको बता दूं कि जो DV Sadananda Gowda है ये हमारे केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय के मंत्री हैं, जिन्होंने हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार वितरित किए हैं 2019 में। आपको बता दूं कि एक रैंकिंग की गई थी राज्यों की और जिलों की रैंकिंग की गई थी, जिसमें जो स्वच्छता के मामले में फर्स्ट रैंकिंग पे थे उन्हें ये पुरस्कार दिए गए हैं। DV Sadananda Gowda ने ये पुरस्कार वितरित किए हैं। देखिए जो पिक्चर में दिखाई गई है DV Sadananda Gowda हमारे केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय के मंत्री, ठीक है। अब ये पुरस्कार किसे किसे मिले हैं ये भी आपको बता देती हूँ। तो देखिए जो राज्य था फर्स्ट रैंकिंग पे वो था तमिलनाडु राज्य, तमिलनाडु को मिला है ये पुरस्कार। दूसरा जिले की रैंकिंग में पहले स्थान पर पेडापल्ली जिला था, ठीक है, पेडापल्ली जिला तेलंगाना में है, उसे भी ये पुरस्कार मिला है। तो ये आपको याद रखने हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पांचवें भारत यूरोप 29 बिजनेस फोरम कहां पर आयोजित किया गया? इसका नाम है इस फोरम का भारत यूरोप 29 बिजनेस फोरम, ठीक है। इसे हाल ही में न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही है। कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया गया था? तो इसे 20 और 21 नवंबर तक ऑर्गेनाइज किया गया था इसे बिजनेस फोरम को। क्यों ऑर्गेनाइज किया गया था ये भी बताऊंगी आपको। उससे पहले आपको बता दूं कि ये जो बिजनेस फोरम है ना, ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए? तो CII यानी कि confederation of Indian industries plus हमारे विदेश मंत्रालय के द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। और ये बिजनेस फोरम इसलिए ऑर्गेनाइज किया गया था ताकि जो IT technology है, उसके बाद जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है और जो आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी है, इस सब बातों पर चर्चा की जा सके, इसलिए इस फोरम को ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है। यहाँ पर आपको CII की फुल फॉर्म मैंने बता दी है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज। अब इसके बाद आपको विदेश मंत्रालय के बारे में बताऊंगी। विदेश मंत्रालय के जो मंत्री है उनका नाम इंपॉर्टेंट है, तो उनका नाम है S Jaishankar. Subrahmanyam Jaishankar है हमारे विदेश मंत्रालय के मंत्री, इनका नाम आपको नोट करना है, इंपॉर्टेंट, ठीक है। और सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य ने YSR Matsyakara भरोसा योजना शुरू की है? तो उस राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश, यानी कि बी ऑप्शन सही है। आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं YS Jagmohan Reddy, ठीक है, उन्होंने ही इस योजना को शुरू किया है, उनके नाम पे ही इस योजना को शुरू किया गया है। और इस जो योजना है इसे कब लॉन्च किया गया? तो आपको पता ही है विश्व मत्स्य पालन दिवस वाले दिन इस योजना को शुरू किया गया, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया 21 नवंबर को विश्व मत्स्य पालन दिवस सेलिब्रेट किया गया, तो उसी दिन इस योजना को शुरू किया गया था YS Jagmohan Reddy के द्वारा, ठीक है।
और इस योजना के बारे में भी बता दूं तो इस योजना में क्या होगा कि जो लोग मछली पालन का व्यवसाय करते हैं वो जो मोटर यूज़ करते हैं उस मोटर को यूज़ करने पे उन्हें सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आंध्र प्रदेश के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने इस योजना को शुरू किया है। उससे पहले देखिए ये जो पिक्चर में दिखाई रही है YS Jagmohan Reddy, ठीक है। और यहाँ पर आंध्र प्रदेश, इसकी कैपिटल है अमरावती। चीफ मिनिस्टर अभी मैंने बताया YS Jagmohan Reddy. और गवर्नर का नाम याद रखना है तो गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंद। और आंध्र प्रदेश के अंदर लोकसभा सीटें 25, राज्यसभा सीटें 11 और विधानसभा सीटें 175 है। फोक डांस याद रखना है तो फोक डांस है कुचिपुड़ी और नेशनल पार्क है श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई आंध्र प्रदेश से रिलेटेड। और आज का जो आपका आखिरी क्वेश्चन है वो ये है कि हाल ही में किस राज्य ने सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो उस राज्य का नाम है केरल, यानी कि बी ऑप्शन सही है। हाल ही में केरल सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादों पर जो ऐसे प्रोडक्ट जो प्लास्टिक के पैकेट्स में आते हैं पर वो जो प्लास्टिक है वो सिर्फ एक बार यूज होता है, तो ऐसे प्रोडक्ट्स पर रोक लगा दी जाएगी केरल सरकार के द्वारा, ठीक है। बी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। और सिंगल यूज वाले प्लास्टिक जो उत्पाद है उनके एग्जाम्पल बता देती हूँ, जैसे कि पानी की बोटल्स और दूध के पैकेट्स वगैरह, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और केरल के बारे में यहाँ पर मालूम होना चाहिए आपको, तो यहाँ पर केरल, इसकी कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। चीफ मिनिस्टर पिनाराई विजयन और गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। और केरल के अंदर लोकसभा की सीटें 20, राज्यसभा सीटें 9, विधानसभा सीटें 140 हैं। फोक डांस चखिया कोथू और national park Silent Valley national park. ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई केरल से रिलेटेड जो कि आपको याद रखनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और ये थे आपके आज के यानी कि 23 नवंबर के current affairs. और जैसे कि स्टार्टिंग में कहा गया आपको कि लास्ट में टेस्ट दिया जाएगा, तो आज का टेस्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने ISSF विश्व कप में गोल्ड मेडल जीता है? इन चार ऑप्शन में से उनका नाम बताना है। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है, आज के करंट अफेयर में भी आपको इसका आंसर बता चुका है, अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आपको इसका आंसर पता होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक जुड़ रहे हमारे साथ। Thank you.